दोस्तों, आप जब भी अपने सिस्टम में, चाहे वो लैपटॉप हो या डेस्कटॉप हो, उसमें नया Windows 10 को इंस्टॉल करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके डेस्कटॉप पे जो भी आइकन होता है यहाँ पे शो नहीं करता है। आपके डेस्कटॉप पे जो आइकन होता है सिर्फ रिसाइकल बिन यहाँ पे शो करता है, बाकी जो कंप्यूटर होता है या डॉक्यूमेंट्स होते हैं यहाँ पे शो नहीं करते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो माई कंप्यूटर का आइकन होता है यहाँ डेस्कटॉप पे कैसे आएगा। सबसे पहले आप यहाँ स्टार्ट मेनू में जाएंगे और यहाँ पे पीसी सर्च करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ this PC वाला ऑप्शन आ जाता है, लेकिन यहाँ से this PC को डेस्कटॉप पे रखने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिल पाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ से आप चाहकर भी this PC को अपने डेस्कटॉप पे नहीं ले जा सकते हैं। तो कंप्यूटर का जो आइकन होता है डेस्कटॉप पे ले जाने के लिए सबसे पहले आप स्टार्ट मेनू पर क्लिक करेंगे और उसके बाद आप देखेंगे एक सेटिंग का ऑप्शन है, तो आप यहाँ सेटिंग पर क्लिक करेंगे। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद एक नया विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ एक ऑप्शन है पर्सनलाइजेशन का, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एक नया विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप यहाँ थीम पर क्लिक करेंगे। थीम पर क्लिक करने के बाद आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन कर नीचे की तरफ आएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे एक ऑप्शन है डेस्कटॉप आइकन सेटिंग, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप डेस्कटॉप आइकन सेटिंग पर क्लिक करेंगे तो डेस्कटॉप आइकन सेटिंग वाला ऑप्शन ओपन हो जाता है। तो यहाँ से आप computer, user file, network, recycle bin, आप देखेंगे यहाँ पे टिक लगा हुआ है। डेस्कटॉप पे आप देख सकते हैं रिसाइकल बिन पहले से है। उसके बाद आता है कंट्रोल पैनल। आप जहाँ पर भी टिक लगाएंगे वह आइकन आपके डेस्कटॉप पे ऑटोमेटिक चला जाएगा। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ कंप्यूटर का ऑप्शन है। सबसे पहले आप यहाँ कंप्यूटर पर टिक लगाएंगे। कंप्यूटर पर टिक लगाने के बाद आप देखेंगे नीचे अप्लाई का ऑप्शन है, तो यहाँ से आप अप्लाई पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कंप्यूटर का आइकन यहाँ डेस्कटॉप पे शो कर रहा है। तो इस तरह से आप user file, network, control panel पर टिक लगाकर आप नीचे अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो आपका जो आइकन है डेस्कटॉप पे शो करेगा। दोस्तों, अगर आपके कंप्यूटर में भी आइकन डेस्कटॉप पे शो नहीं कर रहा है तो इस तरह से आप कंप्यूटर का जो आइकन होता है अपने डेस्कटॉप पे शो करा सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।